इस वाइन को पर रहे हैं और उसी क्रम में हमने फॉस्ट चैप्टर आपका स्टार्ट किया है नंबर सिस्टम संख्या पद्धि को पढ़ने के लिए जो भी जरूरी कंसेप्ट यूज होते हैं उनको हमने स्टार्ट किया है लेकिन उस से पहले जो भी हमने लास्ट क्लास्ट में पढ़ा था उसको हम जल्दी से पर आपको तो यह याद रखना है कि सबसे पहले तो अपना माइक और कैमरा दोनों बंद रखना है, जब आपसे बोला जाएगा open करने के लिए तब आपको open कर, उसके बाद अगर आपको कोई भी जवाल है या कोई भी doubt है, या कोई भी आप answer कर रहे हैं, तो वो कहाँ पर आपको करना है in call message पर करें, in call message पर कैसे जाएंगे, तीन विंदू पर click करना है, यह सारे option आपके पास आजाते हैं, और तीन विंदू पर जैसी click करेंगे, तो पहला option आता है आपके पास in call message का, तो यहाँ पर आप अपनी सवाल, doubt और answer को लिख सकते हैं, उसके बाद एक question आपस पोल आज पॉल में answer करने के लिए आपको activity पर click करने है, लास्ट ओपशन आता है activity का, जैसे activity पर click करेंगे, तो आपके पास option आएगा, पॉल पर जैसे ही click करेंगे, तो question number आजाएगा और यह options आजाएगे, जो सही option होगा उस पर tick कर देना है, और vote कर देना है, तो आपके जो answer से हो हम हम आजाते हैं आगे आगे सबसे पहले हम रिवाइज कर लेते हैं जो भी हमने लास्ट प्लास में पढ़ा तो लास्ट प्लास में हमने सिखा था पुडांकों का भाव पुडांकों का भाव तो सबसे पहले तो आप मेरे को बताएंगे कोई बच्चा कि पुडांक होते क्या कोई भी बच्चे बताएंगे बटा क्या होते हैं इनकॉल मैसेज में आप लिख सकते हैं या फिर आप अन्मूट करके बता सकते हैं कि पुढ़ां होते क्या जिसमें धनात्मक और रिनात्मक दोनों तरीके के नंबर होते हैं ये टोपिक बहुत मतलब चार पांच क्लासिस से चल रहा है और मैं यही कोसन आप से बार बार पोछ रहा हूँ कि पुढांक होते ही क्या है तो अभी सभी को पता हो जाना चाहिए जिसमें धनात्मक और रिनात्मक दोनों तरीके के नंबर होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं पुढांक होते हैं और जीरो भी होता है तो इसको हम बोलते हैं पुढांक और पुढांक को हमने गुढां करना सीख लिया है चोड़ना हमने सीख लिया है घटाना हमने सीख लिया है अभी हम बात करेंगे भाग करने की भाग करना भी हमने सीख लिया है लास क्लास में और उसका हम कर रहे हैं रिवीजन उसका कर रहे हैं रिवीजन चलिए तो रिवीजन कर लेते हैं पहले कि कैसे हम दो पुड़ांकों क भाग करते हैं तो उसके लिए मैंने आपको नियम लिखवाए थे भाग करने के नियम उसको जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं और जल्दी से अपना खतम करते हैं तो भाग करने के नियम भाग करने के नियम हमारे पास क्या है पहला नियम के अगर बात करेंगे तो एक जैसे 100 अविटाए कि अगर आपके पास एक जैसे चिन आते हैं और बीच में क्या होगा बाग ciggak तो बाग होगा या फिर ऐसे लिखा ओगा कि प्लस बटे प्लस माइनस बटे माइनस थो किसा हमेशा हमारे पास जो आंसर आता है उत्तर का जो चिन होता है उत्तर का चिन वह हमेशा प्लस होता है वह हमेशा क्या होगा प्लस होता है चलिए इसका एक्जामपल हम देख लेते हैं एक्जामपल मैंने लिखा यहाँ पर कि 16 को भाग करना है चार सोला को चार से भाग करना है दोनों पॉज अभी दूसरे example की बात करेंगी, मैंने यहाँ पर लिखा minus के 20 और भाग करना है minus के 10 तो अभी भी डोनों के पास एक जैसे चिन है, यहाँ पर भी minus है और यहाँ पर भी minus है, तो हमारे पास फिर से उतर का जो चिन आने वाला है, वो plus आने वाला है, और minus 20 को minus 10 से अगर भाग कर देते हैं, तो यह दो बार जाएगा, ठीक है, तो plus का दो आपका अंसर आ रहा है, प्लस का दो, चली, यहाँ तक बटाएंगे बेटा, अगर समझ में आया है सभी बच्चे के, तो white answer, यहाँ तक अगर समझ में आया है, तो white answer, चली, जो भी बच्चे क्लास में जो इने, तो next नियम यहाँ पर देखेंगे आप क्या, दूसरा नियम क्या था, कि अगर एक संख्या प्लस की होती है और दूसरी संख्या माइनस, एक संख्या माइनस की दूसरी संख्या प्लस, मतलब अलग-अलग चिन अगर होते हैं, अलग-अलग चिन अगर होते हैं, तो उसको एसे भी डिवैड करते सकते हैं, एक प्लस और एक माइनस, या फिर एक माइनस, एक प्लस, ठीक है, हिमाचल के नाम से जो बच्चा जोईन है, क्लास पर ध्यान देंगे, मैच इस पर ध्यान नहीं देना है, यहाँ पर उत्तर का चिन क्या आता है, उत्तर का चिन हमेशा क्या आ माइनस आए, उत्तर का चिन आएगा माइनस, ठीक है, तो इसके एक्जाम्पल हम देख लेते हैं, पहले एक जाम्पल की बात करें, मैंने लिखा माइनस के, माइनस के 36 को बाहत करना है आपको 9, बताएंगे वैटा, आंसर क्या आएगा, माइनस के 36 को बात करना है 9, सभी बताएंगे बटा चैट बोक्स में बताएंगे सभी बच्चे क्या अंसर आने वाला है अपका चली सभी बच्चों का अंसर आने चाहिए आप चट्टिस को नो से भाग करेंगे तो कितना आएगा 36 को 9 से अगर भाग करते हैं तो आपका आंसर आ रहा है minus 4 क्योंकि एक संख्या minus की है दूसरी संख्या plus की है तो उत्तर तो आपका minus में ही आने वाला है ठीक है बस आपको क्या करना पड़ेगा 36 को भाग करना पड़ेगा 9 से और 9 चोप होता है 36 को minus का 4 चली एक और एक्जामपल आप बताएंगे जल्दी कि मैंने लिखा 72 को आपको भाग करना है minus की 8 से चली चैट बोक्स में सभी बच्चे का आंसर आ रहा थे 72 को आप भाग करेंगे minus 8 सभी बच्चे आंसर करेंगे सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए बेटा चैट बोक्स वेरी गुड चली सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए बेटा सभी बच्चे आंसर करेंगे चलो आगे देख लेते हैं क्या आंसर आ रहा है इसका सभी का minus 9 आ रहा है तो minus 9 ही answer आएगा क्योंकि एक संख्या plus की है दूसरी संख्या minus एक संख्या minus की है दूसरी संख्या plus की है तो उत्तर तो minus में आने आए तो 72 को minus 8 से अगर आप divide करते हैं तो आपका अंसर आया वे चलिए अगर सभी को समझमा आई है तो सभी बच्चे वाइट करेंगे अगर सबको समझमा आया है वेरी बोड़ चलिए तो आगे आजाते हैं अभी हम आजाते हैं आगे तो यहाँ पर recall टेस्ट है विटा recall टेस्ट तो सभी बच्चे इसका आंसर करेंगे पॉल सेक्षन में सभी बच्चों को आंसर करना तो यहाँ से कोशन को देखेंगे कोशन क्या है 3,360 सेकंड में कितने मिनट होते हैं तो सेकंड को मिनट में बदलने के लिए 60 से भाग करते हैं तो भाग कर दीजिए और आंसर दीजिए पॉल सेक्षन में इसका आंसर आना चाहिए सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए बच्चे पॉल सेक्षन में आंसर करेंगे ठीक है पॉल में कैसे जाते हैं तीन विंदू आपको दिख रहे हैं इन तीन विंदू पर आपको क्लिक करना है जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक्टिविटी का आपके पास ऑप्शन आता है और activity पर जैसे ही आप click करते हैं तो आपके पास आजाएगा poll का option और poll पर जैसे ही आप click करेंगे तो options आजाते हैं आपके पास तो जो भी options है यह उस पर tick कर देना है और vote कर देना चलिए सभी बच्चे answer करेंगे अपना poll section में सभी बच्चों को answer करना है ठीक है? चलिए सभी बच्चे answer करेंगे very good वेटा, चलिए बच्चों को answer करना है कुछ ही बच्चे रे गएँ वो भी अपना answer कर देंगे वेटा जल्दी 3-4 बच्चे और रे गए हैं जल्दी से अपना answer कर, सब बात अभी सिर्फ दो ही बच्चे रे गएं, दो-तीन बच्चे रे गएं, वो भी अपना आंसर कर देंगे तो पांस सेकंड के बाद मैं पॉल बंद कर रहा हूँ तो जिन बच्चों ने आंसर नहीं कर रहा है, वो भी अपना आंसर कर देंगे वन, टू, ट्री, पॉर, फाइव, ठीके, पॉल सेक्शन में ने बंद कर दिया है भी, और चैट सेक्शन आपका ओपन कर दिया है, तो जिनके पास पॉल नहीं आया था, वो भी चैट सेक्शन में अपना आंसर लिख सकते हैं, तो अल्मोस्ट सभी बच्चों का आंसर सही है, म हां हिए, ठीके, छै मिनेट आपका आनसर हां, हलो सर, कहां गया आप, चलिए बैटा तो यहाँ पर हमारा अंसर आगया यह ठीक है चितना आंसर आया ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं अभी आपका सही आ रहा है। आज का जो तोपिक है आपका आज का टोपिक है नमबर लाइन संख्या रेखा। तो जैसे कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि संख्या रेखा तो संख्या रेखा तो रेखा पर कुछ नंबर लिखे होंगे उसी को हम बोलते हैं क्या संख्या रेखा तो आज और ध्यान से इसको हम समस्ते हैं क्या कि संख्या रेखा होती क्या कि जब हम किसी रेखा पर संख्या को नुरूपित करते हैं तो उसे संख्या रेखा केते हैं मतलब कि क्या इसका मतलब हुआ कि मैंने एक रेखा खीज भी और इस पर मैंने कुछ नंबर लिख दी है मैंने नंबर लिखे यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, इस तरीके से यह नंबर आगे तक चल रहे हैं इस तरीके से यह नंबर आगे तक चल रहे हैं, तो इसी को हमने क्या बोला संख्या रेखा, कि रेखा पर जो नंबर हमने नुरूपित किये हैं, इसी को हम बोलते हैं संख्या रेखा, लेकिन अभी आप बताएंगे कि संख्याएं आपने पढ़ी है, और कितने तरह की संख्या कौन कौन से संख्या है तो हमने तीन तरीकी की संख्या पड़ी नंबर एक प्राकर्तिक संख्या तो एक से सुरू होती है क्यों संख्या जिरु से शुरू होती है और परंक में तो निगेटिव नंबर भी होते हैं और पोजिटीव नंबर जो ये तो हमने अभी पड़ा। यहां पर आप बताएंगे इस्ख्या रेका है कौन सी संख्या रेका है इसको मैं स्टार्ट करता हूं जिरो इसको मैंने स्टार्ट किया जिरो तो अभी बटाई ये कौन सी संख्या रेखा है ये पूर्ण संख्या रेखा है वेरिगोड मतलब की डबलू तो इसको हम बोलते हैं पूर्ण संख्या रेखा अभी आपको संख्या रेखा समझ में आ गई है संख्या रेखा समझ में आई आपको आगे आजाते हैं मिटा भी आगे देखेंगे यहां पर आपको ये नंबर दिख रहे हैं किसी रेखा पर ये नंबर दिख रहे हैं ये जीरो जीरो के राइट में दिख रहे हैं आपको धनात्मक नंबर और जीरो के लैट में आपको दिख तो इसको हम बोलते हैं चलिए अभी एक चीज आपको समझना आए वो क्या समझना है कि मैंने एक संक्या रेखा बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं कि मिडल में आपको रखना है जिरो जब हम चलते हैं राइट जब हम राइट में चलते हैं तो आता है धनात्मक एक दो तीन चार ठीक है धनात्मक नमबर आते हैं और जब हम चलते हैं लेफ्ट पाई और चलते हैं लेफ्ट में चलते हैं तो हमारे पास आजाते हैं रेणात्मक ठीक है जब हम जीरो के बेटा जीरो से जिहार रखने है आपको जीरो से जीरो के राइट में चलते हैं तो नमबर धनात्मक और बढ़ते जाते हैं देखो बढ़ रहे हैं नमबर एक के बाद दो दो के बाद तीन तीन के बाद चाफ एंसो बढ़ रहे हैं उसके बाद जब हम left में चलते हैं 0 के left में तो number घठते जाते हैं छोटे होते जाते हैं तो यहाँ पर तो बढ़ते जाते हैं और यहाँ पर घठते जाते हैं तक अभी एक चीज़ आपको समझना है जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है 0 और 1 0 और 1 के बीच में यह जो gap रेजिसी को हम बोलते है एक इकाई एक इकाई की दूरी ठीक है? जो इन दोरों के बीच में दूरी होती है वो सभी के बीच में दूरी होगी इसके बीच में भी एक इकाई की दूरी होगी दो और तीन के बीच में भी एक इकाई की दूरी है ठीक है यह समझ मा आई शबको यहां तक समझ मा आया है तो यहां पर भी ध्यान देंगे कि माइनस चार और माइनस तीन के बीच में कितनी इकाई की दूरी है को बताएगा माइनस चार और माइनस तीन के बीच में सर एक इकाई एक इकाई यहां पर भी एक इकाई की दूरी होगी माइनस तीन और माइनस दो के बीच में भी एक इकाई माइनस दो और माइनस तीन के बीच में भी एक इकाई मतलब सब इनहीं भी दो नंबर के बीच में ए एक ही इकाई की दूरी होगा एक चीज यहां पर ध्यान रखना है कि यहां पर जो दूरी होती है यह नोट बनाके लिख लीजिए यह जो दूरी की बात हम कर रहे हैं दूरी कभी भी रेडात्मक नहीं होती है मतलब निगेटिव नहीं होती है दोरी कभी भी रेडात्मक नहीं होती है यह आपको याद रखे क्यों नहीं होती है आप समझेंगे इस चीज़ को कि जैसे आप स्कूल से मतलब घर से स्कूल जाते हैं घर से स्कूल में जाते हैं, तो स्कूल में जाने के लिए आपको कुछ दूरी तैटरने पड़ती है, जैसे किसी का घर पांच किलो मेटर दूर है, घर से स्कूल और घर से किसी का दो किलो मेटर दूर है, तो आप बोलते हैं कि मैं पांच किलो मेटर जाना है मेरे को या फिर द रिनात्मक होती है, रिर्नात्मक नहीं होती है। है, इंगो तक समझ मा आगिया है सब पर.. चलिए, अगर समझ मा आए है सभी बच्चों को तो यू inki करेंगे। लेको यही चीज़ यहां पर लिखी गई है कि 0 और 1 से नां तक付 इन विंदों की दोरी एक इक आई दोरी कहलाती है तो ये रही बेटा एक इकाई दूरी तो सभी के बीच में एक इकाई की दूरी होती है इसके बीच में एक इकाई की दूरी हो चलिए आगे आजाएंगे अभी यहाँ पर आपको बताना है क्या बताना है क्या आप बता सकते हैं बिंदू एक और चार के बीच की कितनी दूरी है एक और चार के बीच में कितनी दूरी है चलिए बताएंगे बेटा जल्दी एक यह रहा है हाँ पर और चार यह कितनी दूरी है ती निकाई की दूरी ती निकाई की दूरी वैली गुड बेटा तीन इकाई की दूरी है अब कैसे निकालें दो तरीके बेटा निकालने के दो में से आप जो भी अच्छा लगता है आपको उससे आप निकाल सकते हैं देखो बेटा पहला तरीका पहला तरीका देखेंगे पहला तरीका क्या होगा आप दोनों को गोला कर लीजिए एक और चार को अब एक से जाए पहले दो पर इनके बीच में एक दूरी दो से जाए तीन पर इनके बीच में एक दूरी तीन से जाए चार पर इनके बीच में एक दूरी और तीनों को एड़ कर दीजिए तीनों को जोड़ दीजिए तो आपके पास आवे तीन इकाई की दूरी तीन इकाई की दूरी तो ये तो था पहला तरीका पहला तरीका था ये पहला तरीके से आप ऐसे निकाल सकते हैं अभी हम दूसरे तरीके की बात करें दूसरा त संख्या में से आपको छोटी संख्या को माइनस करना है तो चार में से एक गया तो बचा तीन आपका आंसर होगा कि यहां तक समझ्मा आया अजब को है यासर सर इस तरीके से अमने निकाला कि आप या तो ऐसे निकाल सकते हैं या बड़ी में से छोटी को माइनस कर सकते हैं ठीक है कि चलिए अगर यह चीजे समझ्मा आई है तो अभी इस एक्जामपल का आंसर दें तो माइनस दो और चार के बीच की दूरी बताई ये बताई ये नोट्वुक में सोल कर लेंगे पहले आप नमबर लाइन को बना लेंगे संख्या रेखो को बनाएंगे उसके बाद आंसर करेंगे ऐसे ही अगर आंसर करेंगे तो गलत आंसर आएगा अगर ऐसे ही गिना देखे आंसर करेंगे तो गलत आंसर आने वागा संख्या रेखा को बना लेंगे पहले उसके बाद आप आंसर करेंगे पेटा मैंने बोला है अगर आप ऐसे ही डारेक्ट आंसर करते रहेंगे तो आपका आंसर गलत आएगा संख्या रेखा को बनाईए पहले संख्या रेखा बनानी आती है आपको संख्या रेखा बना लेजिए और उसके बाद आंसर करें बार बार बोल रहा हूं अगर आप ऐसे ही आंसर करते रहेंगे तो आपका आंसर गलत आएगा जब तक कि आप संख्या रेखा को नहीं बनाएगे बेरी गुड चलिए देखेंगे अभी ध्यान देखेंगे जिन बेक्चों का दो इकाई आ रहा है तो संख्या रेखा पर मिडल में जिरो होगा उसके बाद एक दो तीन चार ठीक है उसके बाद लेफ्ट में जाएंगे तो निगेटिव नंबर आएंगे माइनस एक माइनस दो ठीक है माइनस तीन माइनस चार अभी आपको देखना है कि माइनस दो और चार के बीच की दूरी तो दोनों को गोला कर लिए माइनस दो को और चार अभी माइनस दो से चार तक जाना है माइनस दो से चार तक जाना है तो माइनस दो से पहले माइनस एक पर जाएंगे एक फिर जिरो पर जाएंगे एक फिर दो पर आएंगे एक पिर तीन पर आएंगे एक पिर चार पर जाएंगे एक तो कितना आ गया कितना आया च्छे इकाई और उसने कैसे किया था जिनका भी दो आंसर आया है उन्होंने सेक्ट मेथड को अपलाई किया ती कि अपने सेक्ट मेथड को ऐसे अपलाई करना है पहले आपको लिखना पर लिखे बड़ी संक्या उपने चार बड़ी संख्या लिखी माइनस ऐसी रहा आप थोटी संख्या है माइनस दो लिखिये आप ना की दो लिकेंगे ठीक है अब ही यहाँ पर देखो एक साथ दो चीन आ रहें तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लल तो 4 प्लस 2 कितना अगया अच्छे आगया इसे नहीं करना कि 4 में से 2 गए तो 2 बच गया तो इसे कुछ लिखाए नहीं है। पिटा रेजोन करेंगे क्लास को अगर स्क्रीन नहीं दिख रही है आपको अभी समझ मा आया है सबको अभी यहां तक समझ मा आया है तो सबी बच्चे वाई टाइप करेंगे यहां तक अगर समझ मा आया है तो वाई टाइप करेंगे दो चलिए अगर समझ में आया है तो अभी इसका आंसर आप देंगे देंगे इसका आंसर वेटा बिंदू माइनस दो और तीन के बीच की दूरी बताईए सेम पॉसन है सेम पॉसन है वेटा माइनस दो और तीन के बीच की दूरी बताईए माइनस दो और तीन के बीच की दूरी चलिए, सभी बच्चे उको अशर करना है, बिटा सभी बच्चे आशर करेंगे, मैं किसी भी बच्चे की नोटबुक को चेक कर सकता हूँ तो नंबर लाइन बना कर तब आपको दिखाना है तब आख चलिए सभी बच्चों का 5 आंसर आ रहा है तो 5 ही आंसर होगा कैसे मैंने बताया आपको कि उन नंबर को आप बोला कर लेंगे पहले कर लिजे बोला ये रहा 2 ये रहा 3 तो माइनस 2 से माइनस 1 पर गए माइनस 1 से 0 पर जाएंगे 1 ये 1 ये 0 से 1 पर जाएंगे 1 ये 1 से 2 पर जाएंगे 1 ये 2 से 3 पर आएंगे 1 ये तो 3 और 2 पांच तो 5 आपका आंसर आए पांच आपका आंसर आए ठीक है चलिए काफी बच्चों का उत्तर सही अभी हम आ जाते हैं आगे एक ही बार आप माच लिख देंगे तो मेरे को दिख रहा है चलिए आगे देखेंगे ये ये पांच आंसर आए तो दो तरीके से आप कर सकते हैं एक तरीका तो ये ही था एकाई को आप जोड़ लेंगे और दूसरा तरीका क्या होगा कि बड़ी संक्या में से छोटी संक्या को माइनस करना है तो ये रहा बड़ी माइनस छोटी ठीक है बड़ी माइनस छोटी तो बड़ी संक्या थी यहां पर तीन और छोटी संक्या है माइनस दो और माइनस पहले से तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लग तो पांच इकाई दूरी क्या अभी समझमा आ गिया है सभी बच्चों को अगर समझमा आ गिया है तो अभी होगा बेटा आपका टेस्ट सभी बच्ची पहले दिहानशे कोस्टन को पढ़ लेंगे उसके बाद number line बनाकर अपने notebook में ईसोल करना है पहले और फिर आप आपको answer करना है कहां पर poll section उसके बाद आप answer करेंगे poll section चली तो यहां पर बताएंगे संख्या रेखा पर बिंदू दो और साथ के बीच की दूरी दो और साथ के बीच की दूरी आपको बताने सब्सक्राइब करेंगे जो और साथ के बीच की दूरी आपको बता है जो और साथ को गोला कर लीजिए और दो से साथ तक जाईए देखे कितने इकाई आपके पास आ रहे हैं सबी बच्चे आंसर करेंगे वेटा पॉल सेक्शन में सबी बच्चों को जिन बच्चों ने कर दिया है लेकिन जिन बच्चों ने आंसर नहीं करा है वो जल्दी अपना आंसर करेंगे पाइच सेकिंड के बाद मैं पॉल बंद कर रहा हूं तो जो भी बच्चे रे गए हैं वो जल्दी से अपना आंसर करेंगे पॉल सेक्षन पांच सेकंड के बाद में पॉल बंद कर रहा हूं कि तू पॉर फाइट टीके पॉल सेक्शन में बंद कर दिया और चैट सेक्शन आपका उपन कर दिया तो जिसके पास पॉल नहीं आया था वो अभी चैट सेक्शन में अंसर करते हैं very good काफी बच्चों का 5 आंसर आ रहा है लेकिन कुछ बच्चे है जिनका आंसर आ रहा है D आंसर C सही है ना A सही होगा ना B सही होगा और ना ही सही होगा आपका D option सही होगा ठीक है C option सही है 2 से 7 तक जाना है तो 2 से पहले 3 पर जाएंगे फिर 4 पर जाएंगे फिर 5 पर जाएंगे फिर 6 पर जाएंगे फिर 7 पर जाएंगे तो 1, 2, 3, 4, 5 5 एकाई आंसर आ रहा है लेकिन 2 बच्चों का आंसर आ रहा है 5 में से 2 माइनस करेंगे तो 5 ही आएगा आ बेटा वैसे भी कर सकते हैं वो second method बड़े संख्या में से छोटे संख्या को माइनस किया तो 5 ही तो 6 इकाई तो आई गई नहीं आपका पता नहीं कैसे 6 इकाई आ रहा है जिन बच्चों ने 6 इकाई किया टी ओप्शन लगा है वेटा question को solve करना है तो का नहीं लगाना है कि बस आपने option देखे और answer लगा दिया ठीक है simple simple question चल रहे है तो पहले आप notebook में solve कर लीजे question को और फिर answer की चलिए अभी आगे आ जाएंगे आगे समझेंगे यहाँ पर c option आपका सहीगी तर ठीक है आगे समझेंगे यहाँ पर देखो क्या लिखा गया है कि साथ संख्या रेखा पर चार के दाई और आएगा या बाई और आएगा तो आपको बताना है कि जो साथ है वो चार के दाई और आता है या बाई और आता है पतलब राइट में आएगा या लेफ्ट में आएगा सब्सक्राइब कर सकते हैं संख्या रेखा बना लेंगे कि यह जीरो एक दो तीन चार पांच छे और साथ तो अभी देखो क्या दिया हुआ है अभी यहां पर चेक करना है आपको यहां पर आप चेक करेंगे पेटा देखना किस्टे होता है इस चीज को आप समझ लीजिजिया धियान से देखो यहां पर लिखा чार के तो ये के साथ वाला जो नंबर है इसके साथ वाला के साथ वाला नंबर उस से आपको देखना है तो चार से आप देखेंगे चार से आपको देखना है कि साथ कहां पर आ रहा है साथ कहां पर आ रहा है दाई और आ रहा है मतलब राइट में आ रहा है किया समझ मा आया हैं सभी को क्या ये चीज समझ मा आही है यस सर चलिए अगर ये चीज समझ मा आही है तो अभी इसका आणसर आपरेंग roofs मैंने लिखा माइनस दो पाँच के किस ओर आता है बताएँ सर राइट और पेटा पाँच के K के साथ वाला नंबर रैंपांच तो 5 से देखना है आपको सर लेफ्ट के लेफ्ट में आता है ठीक है, कहा पर आएगा लेफ्ट पर आएगा ये आप नंबर लइन से भी देख सको तो डारेटी नहीं पहले आप नंबर लाइन को बना लेंगे उसके आप बाद आप बताएंगे दो, तीन, चार, पांच ठीक है? और यहाँ पर माइनस वन, माइनस दो तो के के साथ वाला नमबर है पांच तो पांच से देखना है तो पांच है यहाँ पर तो पांच के आ रहा है कहाँ पर? लेफ्ट में आ रहा है लेफ्ट में आ रहा है दो क्या चीज़े समझमा आई सभी को क्या ये चीज़े समझमा आई है अगर आई है तो सभी बच्चे वाई टाइप करेंगे चलिए एक और एक्जामपल आपको बताना है मैंने लिखा कि 6 माइनस 3 के कि सोर आता है बताईए ाईट सभी बच्चे आंसर करेंगे बेटा सभी बच्चो को आंसर करना है बैरी बोग चलिए देखेंगे right माएगा सिंबल दिखरा है आपको कि number line आप बना लिजिए यहाँ पर minus 1, यहाँ पर minus 2, यहाँ पर minus 3, और K के साथ वाला number है minus 3, तो minus 3 हमें देखना है, minus 3 से देखना है, minus 3 से हमें देखना है, तो, एक, दो, तिन, चार, पांच, शे, तो minus 3 से अगर हम देखेंगे, तो यह right में आ रहा है, तो राइट में आ रहा है बिटा ठीक है राइट में आ रहा है यहां तक समझ माया सबको करेंगे है तो आगे आजाते हैं अभी हम आजाते हैं आगे तो यहां एक पॉइंट आउट आपको याद रखना है क्या किसी संख्या के दाईंज और उससे बड़ी संख्या हैं और नहीं और उसके च्षोटी संख्या हो आईए तीं लिकिन चार के अगर हम लेफ्ट में जाते हैं तो छोटी संख्या तो टीन दो है कि और टूरे जो हैं यां אח समझ में आपको यह चीज्ज समझ में आई है सबीको आधे चाहिए अभी यहां तक अगर समझ में आगिया है तो अभी फिर से स्क्रिन पर आपके वोशन आएगा ठीक है उसका आंसर आपको करना पॉल शेस उसका answer आप करेंगे पॉल सेखता question को दियान से पढ़ लेंगे बेटा ठीक है दियान से पढ़ लेंगे और उसके बाद answer करेंगे कोई जल्दी वाजी नहीं करेगा answer करने में ठीक है जल्दी वाजी में आपके answer हो जाते हैं गलत तो इसलिए धियान से कोशन को पढ़ींगे पहले और अब आластर करेंगे किस से देखना है पहले ये modify करना है के के साथ वाले number से देखना है की के साथ वाले number से देखना है संख्या रेखा पर दो साथ के किस और इस्तिप्ष है फटा मैं बार बार बोल रहा हूं वंको बढ़ेंगे और फिर आंसर करेंगे घुख चले सभी बच्चों को आंसर करना है मैं की तब ही बच्चे आंसर करेंगे यह दि dedic Palme न आगि पांट सेकंड के बाद मैं पोल को बंद कर नहां पांच सेकंड के बाद मैं पॉल बंद कर रहा हूं तो जल्दी से अपना आंसर करने हैं वन टू त्री पोर फाइट पॉल सेक्षन में बंद कर दिया अभी और चैट सेक्षन आपका उपन कर दो जिन बच्चे के पास पॉल नहीं आया था वो अभी चैट सेक्षन में आंसर गएट बेटा जिनका आंसर भी आ रहा है जिनका आंसर भी आ रहा है वेरी बिद तिक एए उपसन नहीं होगा बोला गया है कि ध्यान से आपको करना है ध्यान से कोशन को पढ़ना है और फिर अंसर करना है के के साथ वाले नंबर से देखना है आप देख रहे हैं दो से के के साथ वाला नंबर क्या है साथ है तो साथ से देखना है आपको ना की दो से देखना तो साथ से अगर हम देखेंगे तो साथ के left में आ रहा है दो ना कि right में आ रहा है तो काफी बच्चों का उत्तर गलत था काफी बच्चों ने अपना उत्तर गलत किया कि है अभी ति म हागे आपको किस से देखना पड़ता है कि समझ मा आया कि किस से देखना पड़ता अपको को के के साथ वाला जो नंबर है उससे देखना पड़ता है तीन-चार बार मैंने बोला कुस्टन भी कराएं आपको दो-तीन बार ठीक है लेकिन यहां नहीं देते हैं आप समझमा आगया भी यहां तक चलिए यहां तक समझमा आया है तो अभी हम आ जाते हैं आगे आगे आप यहां पर बताएंगे कोशन लिखा गया है क्या हम संख्या रेखा पर केवल पूर्ण संख्या को ही निरूपिट कर सकते हैं यह पूर्ण संख्या लिखी हुई है यहां पर क्या हम संख्या रेखा पर कुल पूर्ण संख्या को ही निरूपिट करते हैं या किसी और संख्या को भी निरूपिट कर सकते हैं कि और किस संख्या को हम निरूपित कर सकते हैं अन्म्यूट करके बता सकते हैं अन्म्यूट करेंगे अपने आपको और बता सकते हैं कि हम कौन से संख्या रेखा को कौन सी संख्या को और निरुपित कर सकते हैं पेटा ये पूर्ण संख्या लिखी हुई है पहले से पूर्ण संख्या लिखी हुई है पहले से ये पूर्ण संख्या है और कौन सी संख्या को हम निरुपित कर सकते हैं बेरी गुड पुरांक संख्या को हम निरुपित कर सकते हैं बीच में होता है जीरो दाइं तरफ जाते हैं तो सारे नंबर आते हैं धनात्मक और नंबर बढ़ते जाते हैं लैफ्ट में जाते हैं तो सारे नंबर आते हैं रिनात्मक रिनात्मक आते हैं सारे नंबर और इसी को हम बोलते हैं पुडां यही होता है पुडां जि रिखा पर हम रिर्णात्मक नंबर को भी निरूपित करते हैं तो यही यहां पर लिखा गैंगे तो नंबर बढ़ते हैं और पाई तरफ जाते हैं तो नंबर घढ़ते हैं तो अभी मेरे को बताएंगे इसमें रिनात्मक पुढां कौन से नंबर है रिनात्मक पुढां कौन से नंबर है बिटा क्या होते हैं सर माइनस 4 माइनस 3 माइनस 2 माइनस 1 यह होते हैं रिनात्मक पुडांग तो अभी रिनात्मक पुडांग में ही बताना है आपको कौन से होते हैं रिनात्मक पुडांग किये वाले बता हैं आपने चीरो से इधर वाले नमबर जो हैं ये सारे नंबर रिनात्मक पुडांक, तो रिनात्मक पुडांक में सबसे छोटा नंबर बताईए, सबसे छोटा नंबर रिनात्मक पुडांक, ठोटी संख, बताईए, क्या होगी, सर माइनस वन, सबी बच्चे बताएंगे, कौन से संख्या होगी बेटा सबसे छोटी, सर मा माइनस चार बोल रहे हैं कोई बच्चे कोई बच्चा माइनस वन बोल रहा है और बताएंगे बेटा सब माइनस माइनस जीरो जीरो तो नहीं होगे बेटा रिकार रेनात्मक पुणांक की बात करें ना की जीरो के रेनात्मक पुणांक को है रेनात्मक नंबर आएंगे सारे जिरो की तो बात करी नहीं रहे हैं यह माइनस चार के बाद भी नंबर है वेटा माइनस पाच भी आएगा माइनस चैन भी आएगा इनसोन ऐसी चल रहा है नंबर फिर्ट बोला आपको कि जीरो से जब डाईं तरफ बाईं तरफ जाते हैं चलिये अभी सबसे बड़ी संक्या बताएंगे सबसे बडी संख्या बकटा रेढमक में बात कर रहे हैं रिणात मक में पें तिर्फ रेढमक में आपको देखना है सबसे CAT अंसर बैरी गुद माईनस तो मा रिदा न फोगी रिणात्मक में सबसे बड़ी संख्या होती है माइनस ए पेटा जीरो क्यों आ रहा है आपका अंसर जीरो तो रिणात्मक नंबर होता ही नहीं है आप उसमें क्यों ले रहें इसको अभी समझ मा आ गया है सबको कि सबसे बड़ा रिणात्मक नंबर होता है माइनस एक और सबसे चोटा रिणात्मक नमबर होता है माइनस इन्विनेटी चलिए अगर समझमा आया है तो सभी बच्चे वाई टाइप करेंगे चलिए तो एक पॉइंट यहां पर लिखा गया देखो यहां पर भी लिखा गया है सिधा सिधा पॉइंट कि सभी रिणात्मक संख्याई 0 से चोटी होती है ठीक है यह लिखा हुआ कि जितनी संख्याई रिणात्मक होती है वो सारी संख्याई 0 से चोटी होगी ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि मैंने लिखा 0 और मैंने लिखा माइनस के 40 कौन सी संख्या चोटी है क्या कोई बता पाए न वाई तो समझ में आ जाएगा और यह मैसिज में टाइप ना लगाकर आप यहां पर ध्यान दीजिए लास में पजाए इन दोनों में से कौन सी संक्या छोटी है सर माइनस 40 माइनस 40 छोटी है ठीक है माइनस 40 चलिए तो अभी आगे आजाते हैं आगे यही लिखा गया है कि सभी रिडास्मा संक्याइज जीरो के बाई और आई ही तो जो भी रिडास्मा संक्याइज होती है वो जीरो के लेफ्ट में जाती है चलिए आगे आजाएंगे यहां पर अपर तो यह पुडांक हमने देखा है पुडांक हमने देखा है जीरो के दाईं तरफ आते हैं धनात्मक नंबर जीरो के लेफ्ट में आते हैं रिनात्मक नंबर और इस पुरे को हम बोलते हैं पुडांक पुरांत मतलब जड ठीक है जड हम बोलते है चले तो यह हो किया हमारे पास पुरांत इसमें रेनात्मक नंबर भी आ रहे हैं धनात्मक नंबर भी आ रहे हैं और जीरो भी आ रहा है आगे आजाते हैं अभी आगे देखो क्या लिखा है कि संख्या रेखा पर जीरो के दाई और धनात्मक और बाई और रेणात्मक पुणांत आते हैं थो दाई तरह पा रहे हैं ध्घनात्मक पुणा और बाई तरह पा रहे हैं रिद्धनात्मक पुणा चलि यहां तक बताएंगे बैटा सबको समझमा अगिया है यहां तर चलिए अगर समझ मां आया है सभी बच्चों के तो अभी धिहान से बेटा फिर से आपके स्क्रीन पर एक कोस्टन आएगा धिहान से पहले कोस्टन को पढ़ेंगे उसके बाद नोट भूप में सोल करना है और फिर अपना आंसर कोल सेक्षन में देना ऐसे नहीं करना है कि आपके पास पोल आया और आपने आंसर लगा दिया ठीक है कोस्टन आपका गलत हो जाता है इस तरीको तो सभी बच्चे पहले धिहान से कोस्टन को पढ़ लेंगे और उसके बाद आप आंसर करें चैट सेक्षन में ने बंद कर दिया आपका तो चैट में कोई भी आंसर नहीं कर पाईगा पोल सेक्षन में जाना है और आंसर करें चलिए सभी बच्चे पॉल्स एक्षं में अपना आंसर करें सभी बच्चों को आंसर करना है पॉल्स एक्षं मायनस 2 को संख्यारेका पर निरूपित कीजिए मायनस 2 को करना है है निरुपित आफðин ऐसा ए रेक्छा पर ठीक है माइनस दो को करना माइनस दो शॉ कि शुटा नर जो बच्छए अंशर करेंगे हो ख़क्री जल्दी से अपना अंसर कर देंगे k's चौब भी बच्चन्य रे हैं जल्दी अपना अंसर करेंगे पांच सेकंड के बाद मैं पॉल को बंद कर रहा हूँ पांच सेकंड के बाद मैं पॉल बंद कर रहा हूँ वान टू ट्री ओर वाइव सर्सक्री इंपर कर लिए इसको डिसकनेट कर दीजिये पॉन को काट दीजिये जैसे पॉन काटते हैं वैसे इसको काट दीजिये और रिजोन कर लिजिये आधि मैंने चैर्ट सेक्शन ओपन कर दीए आपका तो जिसके पास यहां बशक कर सब्सक्रीgem को डीजिये पर एधी आथा थ 2 ये मांनम थैसे अचल कि बच्चोन एधी और शूसं लगाया है कर दिखिbior को बोला हैं मैंने सोल करने हैं मैंन सी ना लेकर बच्चों को नहीं देख रहा है तो उनको मैं बोलब रहा है जिन बच्चों को नहीं देख रहा है वो डेख लीजिए ऐघरधर और बिटा ये रा माइनस तो आपको सिर्फ इतना देखना था कि माइनस दो कहां पर चालिए अगर ये समझ में आई है सभी बच्चों के तो अभी फिर से आपके स्क्रीन पर आपको एक कोस्टन दिखाई देखा उसका भी आंसर आपको पॉल सेक्षन में ले तो दिहान से पहले कोस्टन को देख लेंगे और उसके बाद आप आंसर करें चलिए कैट सेक्षन में बंद कर रहा हूं आपका तो कैट सेक्षन में कोई भी आंसर नहीं कर पाएगा पॉल सेक्षन में आपको उस्तर देख चलिए सभी बच्चों का आंसर आना चाहिए बता है की गई संख्या रेखा पर तीन किन दो पीच में इससित्त है यह आपको बता कि बैटा बोलना नहीं है आंसर में पोल चल रहा है अभी पॉल चल रहा है तो स्टीन में आंसर में पोल सेक्षन के में जाय से अ है किस बाकी बच्चों को ओसन दिख रहा है तब ही वो आंसर कर रहे हैं तो आप एक काम कीजिए रीजोन कीजिए क्लास को रीजोन कर लीजिए क्लास चले बटा अभी सभी बच्चे अपना आंसर करेंगे पॉल सेक्षन पांच सेकंड के बार में पॉल बंद गराएं पांच मिनट के बीच में जॉइन हुए है ना क्लास में पेटा आपकी अटेंडस नहीं जाने वाली है सब्सक्राइबक क्लास को फूरी क्लास को अटेंड करना पड़ता है तब आपकी अटेंडस जातीव क्या आप सोच रहें कि हम लास्ट के दस पंदरे मिनट क्लास ले लेंगे और हमारी एंदूर्ड लग जाएगी तो ऐसा नहीं होगा कि आपकी हर एक मिनट की एंदूर्ड जा पूँंड़ जाए jut अभी मैंने चैट बोक्स आपका ओपन कर दिया है तो जिन बच्चे के बास पॉल नहीं आया था वो अभी आंसर कर सकते हैं अपना चैट भी आएगा बी वेरी गुड बेटा बी ही ओप्शन आ रहा है ती ही ओप्शन आपका आएगा ठीक है यहां पर एक लिग दीजिए जिर जाओ के बीच में तो दो और चार के बीच में तो और चार के बीच में तीन आ रहा है मतलब बी ओप्शन से ही लेकिन अभी एक बच्चे का सी ओप्शन आया है चार और सात वह पता नहीं किहाँ सर स्क्रीन पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है पिटा री जोन करेंगे क्लास को जिसको नहीं दिखाई दे रहा है मैं फिर से एक बार अब स्क्रीन को सेर कर देता हूं ठीक है फिर से मैं सेर कर रहा हूं इसको चलिए अभी बताएंगे कि स्क्रीन दिख रहा है या नहीं तो यहां पर हमारा जो आंसर आया है वो आंसर आया है बी ठीक है बी आंसर हमारा आया है अभी एक इंपोर्टेंट चीज़े वेटा जो आपको याद रखनी है वो क्या है वो आप समझ लेंगे दियान से कि अगर मैंने ये एक संख्या रेखा बनाई है ये एक संख्या रेखा बनाई है तो कोई बच्चा बता सकता है कि ये लिखा मैंने जीरो ये लिखा मैंने वन ये लिखा दो ये लिखा कि तो क्या जीरो और वन के बीच में हम किसी संख्या को निरुपित कर सकते हैं जीरो और वन के बीच में किसी संख्या को निरूपित कर सकते हैं हम या कोई संख्या को निरूपित करेंगे बताएंगे बेटा किस संख्या को निरूपित कर सकते हैं 1.1 को तो नहीं करेंगे वेरी गुड, 0.5 को कर सकते हैं, 0.5 हम करते हैं, लेकिन 1.1 को तो नहीं करें, 0.6, वेरी गुड, 0.6 को हम कर सकते हैं, चलिए, सभी बच्चे बताएंगे और, और किस संख्या को हम निरूपित करेंगे, पैटा आपने सकेल देखा है, सकेल, पेमाना आपने देखा है, जिस से हम मेजर्मेंट करते हैं, तो यहाँ पर लिखा होता है, जीरो, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर वन, इस तरह के से दो लिखा होता है, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, ऐसे लिखा जाता है तो इनके बीच में है न कुछ टंडेल खिचे होते हैं, लाइने खिची होती है, रेखा खिची होती है, जैसे यहाँ पर लिखा है 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ऐसे होता है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ की 0 और 1 को हमने 10 भागों में तो पहले वाले लाइन को हम केते है 0.1 दूसरे को हम बोलते है 0.2 तीसरे को हम बोलेंगे 0.4 0.3 और सोथे को बोलेंगे 0.4 पांच वे को बोलेंगे 0.5 ठीक है? तो इसका मतलब यह हुआ कि 0 और 1 के बीच में हम 0.5 को भी निरोपित कर सकते क्या यह चीजे समझ माई हैं सभी बच्चों को? यस सर्थ तो इसका मतलब यह हुआ कि हम जो पॉइंट वाले नंबर हैं जो पॉइंट वाले नंबर हैं उसको भी हम इस संख्या रेखा पर निरोपित कर सकते हैं कर सकते हैं वेरी गुट अगर मैंने लिखा है 0.5 इसका क्या मतलब होता है 0.5 को मैं पॉइंट हटाया और नीचे 0 बढ़ा दिया ठीक है तो इसको मैंने लिखा 5 के कम 5 और 5 दुनी 10 तो यह हो गया 1 बटे दो मतलब बेटा किसी बच्चे का माई को है माई को है माई को है ठीक है बेटा तो 0.5 का मतलब क्या हुआ 1 बटे दो तो यह तो 0.5 लिखें आप यह फिर लिखें एक बटे दो तो इसका मतलब यह हुआ कि हम पॉइंट वाले नंबर को तो निरूपित करी रहे हैं साथ में हम बटे वाले नंबर को भी निरूपित कर रहें ठीक है तो सैंक्चा रेखा पर प्रितम के नाम से जो बच्चा है माइक को बंद रखेंगे अपने माइक बंद रखेंगे अपना चलिए तो हम पॉइंट वाले नंबर को और दिवाइड वाले नंबर को भी हम क्या कर सकते हैं निरूपित कर सकते हैं समझमा आया है अभी कितना अगर समझमा आया है तो सभी बच्चे वाई टाइप करेंगे तो यहां पर आप बताएंगे अगर किसी भी बच्चे का डाउट है तो डाउट पूछ लेंगे बेटा अभी हम क्लास को कर रहे हैं ओवर तो अगर किसी भी बच्चे का डाउट है तो डाउट पूछ लेंगे और सभी बच्चे धियान देंगे इसी तरीके से आपको रेगुलर रेना है क्लास कोई करेंगे और और इसका अच्छे से नोट्स बना लेंगे और जो भी होंबर्क आपको दिया जाएगा वोंबर्क आप कम्प्रीट हर दो ठीक है अभी हम क्लास को कर रहे हैं ओवर अगर किसी भी बच्चे का डाउट है तो डाउट पूछ लेंगे वरना क्लास को कर